Friends, Kalarav School Halol presenting this video from the book Hornbill for Standard 11th Commerce and Science. Friends, today we are going to discuss about chapter number 3 Discovering Tut, the Saga Continues. इस चैप्टर को लिखा गया है the name of the writer of this lesson is A R Williams. A R Williams के द्वारा टट टट एक राजा का नाम है, नेम ऑफ द किंग, ठीक है, उसके बारे में एक आ, कहानी है, एक मान्यता है जो इजिप्ट के लोगों के द्वारा मानी गई है, उसके बारे में यहाँ पे लिखा गया है। क्या है, किस तरीके से उनकी बिलीफ है, टट कौन था, उसको किस तरीके से आ, क्या किया गया था, क्या हुआ था उसके साथ, ये सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे इस चैप्टर के अंदर देखने को मिलेगी। Here you can see the picture of the Tut. Tut राजा का ये पिक्चर है जो आप देख सकते हो, जिसके अंदर वो कौन था, किस तरीके से उसके साथ क्या हुआ था। This all the things, this all the answer of the question you can get from this lesson only. चलो स्टार्ट करते हैं। Let's start the lesson. He was the, he was just a teenager when he died. वो टीनेजर था। टीनेजर मीन्स क्या होता है, जिसकी एज जो होती है वो तेरह से उन्नीस साल के बीच की होती है, बराबर, उसको टीनेजर कहा जाता है। तो वो एक टीनेजर था जब उसकी क्या हुई थी, डेथ हुई थी। तो उसके डेथ के टाइम पे वो एक टीनेजर था, ऐसा कहा गया है कि he was a, he was just a teenager, वो खाली एक टीनेजर था जब उसकी डेथ हुई थी। The last heir of a powerful family that had ruled Egypt and its empire for the centuries. जो लास्ट हेयर था, आखिरी वारिस था अपनी फैमिली का, वो एक पावरफुल फैमिली थी जिस फैमिली फैमिली ने इजिप्ट के ऊपर कई सालों तक, कई सदियों तक राज किया था। He was laid to rest laden with a gold and eventually forgotten. अब उसको जब जब दफनाया गया, मरने के बाद जब दफनाया गया तो पूरी तरीके से लेडन मतलब लाद दिया गया सोने से, और उसके बाद उसको इवेंचुअली फॉरगेटन मतलब उसके बाद उसको भुला दिया गया। Since the discovery of his tomb, जब उसका टॉम जो था उसको खोजा गया, कौन से साल में खोजा गया, फर्स्ट टाइम 1922 के अंदर उसके टॉम, टॉम समझते हो क्या होता है, टॉम का मतलब होता है जहाँ पे कब्र रखने की जो जगह होती है वो एक मकबरा जिसको हम कहते हैं, ठीक है, वो 1922 में इस टट मतलब ये राजा का जो मकबरा है उसको फर्स्ट टाइम सर्च किया गया था, ढूंढा गया था। The modern world has the modern world has speculated about what happened to him. Modern world उस ज़माने का जो, उस ज़माने का जो टाइम पीरियड का, उस ज़माने का जो टाइम था उसके अंदर लोग अंदाज़ा लगा रहे थे कि उनके साथ क्या हुआ होगा। With murder Being the most extreme possibility. और हो सकता है कि मर्डर जो है वो सबसे ज़्यादा बड़ी पॉसिबिलिटी हो सकती थी इनके डेथ के पीछे, क्योंकि पता नहीं चला था कि वो किस तरीके से मरे थे, बराबर। तो लोगों का अंदाज़ा ये था कि शायद उनको मार दिया गया होगा। Now leaving his tomb for his first time in almost eighty years, लगभग अस्सी साल के बाद उसकी जो टॉम थी उसके अंदर से उसको बाहर निकाला जा रहा था। Tut has an undergone a CT scan that offers a new clues about the life and death. Tut को जो है वो अब सीटी स्कैन के लिए ले जाया जा रहा था, जिसके द्वारा उसके लाइफ के और डेथ के रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन थी वो अब मिलने वाली थी। And provides a precise data for an accurate forensic reconstruction of the boyish pharaoh. यहाँ पे क्या बताया गया है कि टट को अन, आ, ले जाया जा रहा था, किसके लिए ले जाया जा रहा था? सीटी स्कैन के लिए ले जाया जा रहा था, जिसके थ्रू क्लू मिलने वाले थे उसकी लाइफ के और डेथ के रिलेटेड, किस तरीके से उसकी ज़िंदगी रही होगी और क्या रीज़न रहे होंगे उसको मरने के लिए, ये उसकी सीटी स्कैन के बाद ही पता चलने वाला था। और दूसरा डेटा मिलने वाला था एक्यूरेट फॉरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन मतलब फॉरेंसिक डिपार्टमेंट, फॉरेंसिक जो सर्च हो रही थी उसके बाद ये सब स्टडी करने के बाद उसके बारे में बॉयश फेरो मतलब एक यंग एज का जो राजा था उसके लिए किस तरीके से उसकी डेथ हुई होगी, क्या रीजंस रहे होंगे, उस सब के बारे में जो इंफॉर्मेशन थी वो ज़्यादा क्लियर होने वाली है, बराबर। ये तो एक इंट्रोडक्शन पार्ट था। अब जब उसको निकाला गया उस टाइम पे क्या हुआ था उसके बारे में यहाँ बताया गया है। An angrily wind stirred up ghostly dust devils as King Tut was taken from his resting place in the ancient Egyptian cemetery known as the Valley of the Kings. अब जब उसको अपनी कॉफिन में से जब बाहर, उसके कब्र में से, उसके टॉम में से जब बाहर निकाला जा रहा था तो एंग्री विंड, गुस्से से भरी हवा जो थी वो वहाँ पे स्टीड अप हो रही थी, मतलब बह रही थी। उसके अलावा जो डस्ट थी वो उस इस, इतनी तूफान वे में उड़ रही थी जैसा जैसे लग रहा था भूतिया डस्ट उड़ रही हो, बराबर। और टट को जो है उसकी रेस्टिंग पीस से बाहर निकाला जा रहा था, जो इजिप्टियन सीमेंटरी, सीमेंटरी का मतलब होता है जहाँ पे कब्र को रखा जाता है, जहाँ पे दफनाया जाता है वो जगह, बराबर, सीमेंटरी कहा जाता है। तो वो जहाँ पे राजाओं को दफनाया जाता है उस जगह वहाँ पे उसको इजिप्ट के अंदर वैली ऑफ द किंग कहा जाता है। वैली ऑफ द किंग्स मतलब जहाँ के, जहाँ पे राजाओं को दफनाया जाता है। तो उस टाइम पे जब उसको निकाला जा रहा था तो एक अजीब तरीके का एटमॉस्फेयर क्रिएट हुआ था। Dark bellied clouds had Scattered across the desert sky all day. पूरे दिन जो आसमान के अंदर क्या हो रहा था, काले कलर के बादल जो थे वो मंडला रहे थे और आसमान जो था वो एकदम डेजर्ट स्काई जैसा लग रहा था। And now were veiling the stars into the casket grey. और जब शाम हो गई तो जब आसमान में जो तारे थे वो भी एकदम से ग्रे, मतलब एकदम से डार्क बन चुके थे, कुछ दिख नहीं रहा था, धुंधला जैसा एटमॉस्फेयर हो गया था। It was six P M, अब शाम के छः बजे की बात है। At fifth January two thousand five, two thousand five के फिफ्थ जनवरी की यहाँ पे बात चल रही है। The world's most famous mummy glided head first time first into a CT scanner brought here to probe the lingering medical, uh, medical mysteries of his little understood young ruler who died more than 3300 years ago. अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि छः बजे शाम को जब पाँच जनवरी 2005 के दिन दुनिया का सबसे फेमस मम्मी जो है उसको, उसका जो ग्लाइडेड हेड, उसको, उसका जो सिर था, उस सिर को उसको सीटी स्कैन के लिए ले जाया जा रहा था। तो यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही थी क्योंकि उसके रिलेटेड, उसकी डेथ के रिलेटेड जितनी भी मिस्ट्री थी वो अब शायद पता चल जाएगी सीटी स्कैन के बाद और लोगों को समझ में आ जाएगा कि ये जो यंग रूलर था, एक छोटा सा रूलर था जिसकी डेथ जो थी वो 3300 इयर्स एगो पहले क्यों हुई थी और किस तरीके से हुई थी, वो सीटी स्कैन के बाद पता चल रहा, पता चल जाएगा। यहाँ पे एक सिचुएशन ये बताई गई है, यहाँ पे आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे किस चीज़ का डिस्क्रिप्शन चल रहा है। एक टट की बॉडी है जिसको सीमेंटरी के अंदर से बाहर निकाला जा रहा है क्योंकि उसकी डेथ जो थी वो के कैसे हुई थी, वो कैसा दिखता था, उसके बारे में मिस्ट्री जो है वो आर्कोलॉजिस्ट जो आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है वो लगाने के लिए कोशिश कर रहा होता है। तो, तो यहाँ पे बता रहे हैं कि फिफ्थ जनवरी 2005 के अंदर उसको बाहर निकाल कर उसके ऊपर जो सिटी स्कैन करके कुछ भी इंफॉर्मेशन अगर गेन कर सके तो उसके लिए वो लोग ट्राई कर रहे थे। तो क्या सिचुएशन थी ये यहाँ पे बताई गई है इस पैराग्राफ के अंदर। आगे के पैराग्राफ के अंदर क्या होता है चलो देखते हैं हम लोग। All afternoon the usual line of the tourist from around the world had, had descended into the cramped rock cut tomb some 26 feet underground on pay their respect. अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि ऑल आफ्टरनून पूरे दोपहर को जो टूरिस्ट लोग थे, जो लोग वहाँ पे आए थे, वो वहाँ पे खड़े थे, यूजुअल लाइन बना के वहाँ पे खड़े थे, पूरी दुनिया से वो लोग आए थे और वो क्या कर रहे थे, डिसेंडेड इनटू the cramped, बराबर वो एक तरह एक तरीके से वहाँ पे राउंड बना के खड़े थे, वहाँ पे एक एकदम ध्यान से देख रहे थे। Rock cut tomb, rock cut tomb यहाँ पे क्यों ब-, नाम दिया गया है क्योंकि इस टॉम को एक ही पत्थर में से बनाया गया होगा, जिसको ट्वेंटी सिक्स फीट नीचे ज़मीन के अंदर अंडरग्राउंड दफनाया गया था। और वहाँ पे वो लोग उनको रिस्पेक्ट देने के लिए वहाँ पे इकट्ठा हुए थे। They gazed at the murals on the wall of the burial chamber and prayed to Tut's gilded face. अब the most the most striking feature of his mummy shaped outer coffin lid. अब यहाँ पे क्या बताया गया था, वो लोग गेज्ड मतलब ध्यान से देख रहे थे म्यूरल्स को। म्यूरल क्या होता है, वॉल के ऊपर जो पेंटिंग बनाई गई होती है उसको म्यूरल कहा जाता है। तो वो म्यूरल को बहुत ही ध्यान से देख रहे थे और जिस आ, जिस चैम्बर के अंदर उसकी बॉडी को दफनाया गया था, बराबर टट क्या जो उसका जो ऊपर का ऊपर का जो फेस था उस चैम्बर का वो क्या था, ग्लाइडेड मतलब सोने से बना हुआ था। और ये एक बहुत ही स्ट्राइकिंग फीचर था इस मम्मी का, क्योंकि उसका चेहरा जो था वो पूरा सोने से बना हुआ था और उसको एक कॉफिन के लीड के अंदर उसके ऊपर जो था वो ढक्कन ढका गया था, बाहर वो भी एक सोने का था। Some visitors read from the guide book. कुछ विजिटर वहाँ पे जो आए हुए थे वो गाइड बुक में से कुछ पढ़ रहे थे इन विस्पर, और कुछ गुनगुन बड़बड़ा रहे थे अंदर धीरे से पढ़ना, मंत्र पढ़ना, उसको विस्पर कहा जाता है। किसी को समझ में ना आए ऐसे बोलना, that is called whisper. Others stood silently, और दूसरे जो लोग थे वो साइलेंटली खड़े थे। Perhaps pondering Tut Tut's untimely death in his late teens और wondering with a shiver the pharaoh's curse. अब यहाँ पे क्या बताया गया, कुछ विजिटर वहाँ पे गाइड बुक ने बुक के अंदर से कुछ पढ़ रहे थे, विस्पर कर रहे थे। अदर्स मतलब कि जो दूसरे थे वहाँ पे चुपचाप साइलेंटली खड़े थे। परहैप्स कि वो लोग वहाँ पे क्या कर रहे थे, pondering Tut untimely death in his late teens. उनका जो टीन एज थी, लेट टीन्स मतलब अब टीन एज ख़त्म होकर वो यंगर एज में अंदर एंटर ही करने वाला था, उस टाइम पे उसकी डेथ हो गई थी। तो ये एक बहुत ही वंडरिंग चीज़ हो रही थी और सब लोग जो थे वो कांप भी रहे थे कि शायद उन उन्होंने अगर फेरो को डिस्टर्ब कर दिया तो वो कहीं उनको श्राप ना दे दे। डेथ और a misfortune misfortune falling upon those who disturb him, बराबर जो लोग उसको डिस्टर्ब कर रहे थे, जिसकी मौत के बाद भी उसको शांति से नहीं दे बैठने दे रहे थे, उसके ऊपर शायद उनका बैड लक, मिसफॉर्चून मतलब बैड लक शायद शुरू ना हो जाए, वॉज रियली ट्रू। बराबर ये उसको बता रहे, एक अंदाज़ा लगा रहा है कि शायद ऐसा हो सकता था, ऐसे वहाँ पे जो प्रेजेंट लोग थे उनकी थिंकिंग ऐसी थी। The mummy is in very bad condition. अब मम्मी को जब बाहर निकाला गया तो वो बहुत ही ख़राब कंडीशन के अंदर था, बराबर। Of what what Carter did in 1920s. अब कार्टर ने 1920 के अंदर उनके साथ जो किया था उसकी वजह से वो ममी जो थी वो बहुत ही ख़राब कंडीशन के अंदर आ गई थी। अभी जो सिचुएशन कौन सी चल रही है, अभी कौन सा ईयर के बारे में ये, कौन से ईयर के अंदर ये लेसन लिखा जा रहा था, सिटी स्कैन कब हो रहा है, 2005 के अंदर सिटी स्कैन हो रहा था, ठीक है। लेकिन ये टॉम जो थी वो सबसे पहली बार कब डिस्कवर की गई थी, 1920 के अंदर। और उसको किसने डिस्कवर किया था, कार्टर ने डिस्कवर किया था। तो कार्टर ने जब उसको फर्स्ट टाइम डिस्कवर किया था तो उसने उसके साथ कुछ ऐसा किया था जिसकी वजह से इसकी जो सिचुएशन थी वो बहुत ही ख़राब हो चुकी थी। सेड ज़ाही हवस, ऐसा कौन कहते हैं, ज़ाही हवस कहते हैं। अब ये ज़ाही हवस कौन है उनके बारे में हमको बताया गया है कि secretary general of the Egypt, Egypt का जो supreme council of the antiquities होती है, बराबर, उसके वो क्या थे, सेक्रेटरी जनरल थे। कौन थे, ज़ाही हवस थे। As he lean over the body for long first look, और वो वहाँ पे नीचे झुककर उनकी बॉडी को ध्यान से, जो टट की जो बॉडी होती है उसको ध्यान से देखकर वो कहते हैं कि 1920 के अंदर जो कार्टर ने जो चीज़ की थी उसकी वजह से ये बहुत ही ख़राब हालत उसकी हो चुकी है। कार्टर, हावर्ड कार्टर, कार्टर का नाम पूरा क्या था, Howard, Howard Carter. That is was the British archaeologist who in 1922 discovered Tom's, uh, Tut's tomb after the years of futile searching. अब यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि ये इसका पूरा नाम बता रहे हैं कि हावर्ड कार्टर उसका पूरा नाम है, जिसने जो एक ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट था जिसने नाइनटीन, 1922 के अंदर टॉम, अ, टट की टॉम को सबसे पहली बार काफ़ी काफ़ी सालों की मेहनत के बाद, काफ़ी सालों की सर्चिंग के बाद उसको सबसे पहली बार डिस्कवर किया था। Its contents through hastily wrinkles in the antiquity was surprisingly complete. They remain the richest royal condition and ever found and have become part of the Pharaoh's legend. अब यहाँ पे क्या बताया गया है, वो इट्स कंटेंट मतलब यहाँ पे बता रहे हैं कि उसके अंदर उसके साथ जो थे हेस्टिंग रेंसल्ट इन एंटिक्विटी, यहाँ पे उसके साथ और भी बहुत सारी चीज़ें जो थी were surprisingly completed. Tut remain the richest royal collection, बराबर टट के पास जो था वो बहुत ही अमीर लोग जो का जो कलेक्शन होता है वो शायद रहा हुआ होगा। Ever found and have become a part of the pharaoh's legend, इसीलिए उसको कहा जाता है कि फेरो लेजेंड का एक पार्ट बना होगा। स्टनिंग आर्टिफैक्ट्स इन गोल्ड, बराबर बहुत सारे सोने से उसको लाद दिया गया था। Their eternal brilliance meant the, the their eternal brilliance meet the guarantee re re Resu-, resurrections caused a sensation at the time of the discovery and still get the most attention. अब यहाँ पे क्या बताया गया है कि जब उसके फेरो को जिस तरीके से यहाँ पे से निकाला गया था उस टाइम की जो बात कर रहे हैं कि उसका जो इटर्नल ब्रिलियंस मीन्स क्या गारंटी, मतलब यहाँ पे बता रहे हैं कि किस तरीके से उस टाइम के अंदर उसको खोजा गया, उस टाइम के अंदर किस तरीके से उसको गोल्ड से लाद के रखा गया होगा और उसके बाद जब उसको निकाला गया तो सब लोगों के लिए ये एक अटेंशन का कारण बना था। Tut was also buried with everyday things. और उस टाइम पे टट को गोल्ड तो बहुत सारा उसकी, आ, कॉफिन के अंदर रखा गया था, लेकिन कॉफिन के साथ साथ, आ, कॉफिन में उसके, उसके साथ गोल्ड के साथ साथ एवरीडे थिंग्स मतलब रोज़ बरोज़ की जो चीज़ें होती है वो भी उसके साथ रखी गई थी। He would want to the after life, जो मरने के बाद उसको काम लग, ऐसा उस ज़माने के इजिप्ट के लोग मानते थे कि मरने के बाद इंसान जो है वो जब रीबॉर्न होता है बराबर उसको दूसरे जन्म में या मरने के बाद ये सारी जो चीज़ें होती है उसकी ज़रूरत पड़ती है। इसीलिए उसके साथ गोल्ड तो रखा गया था क्योंकि वो एक रिचेस्ट पर्सन था, वो एक किंग था, एक फ़ैरो था, लेकिन उसके अलावा जो डेली जो एवरीडे थी, एवरीडे की जो चीज़ें थी वो भी रखी गई थी। जैसे क्या क्या रखा गया था, बोर्ड गेम्स रखी गई थी, ब्रॉन्ज का रो-, अ, रेजर रखा गया था, लिनन के अंडरगारमेंट्स रखे गए थे, ठीक है, केजेस ऑफ फूड, खाने की चीज़ें रखी गई थी और शराब रखी गई थी, वाइन रखी गई थी। ये सारी चीज़ें कहाँ पे रखी गई थी, उसके, उसके कॉफिन के अंदर रखी गई थी, क्योंकि वहाँ के लोगों की ऐसी मान्यता थी कि मरने के बाद जब दूसरा जन्म होता है तब तक उसको ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती होगी। After months of carefully recording the pharaoh's funerary treasure, Carter began investigating his three nested coffins. अब यहाँ पे काफ़ी महीनों को, काफ़ी महीनों तक केयरफुली रिकॉर्ड करने के बाद फेरो के ऊपर काफ़ी फेरो के, अ, पास जो राजा जो था, फेरो मतलब का, फेरो का मतलब होता है राजा, उसका जो खजाना था उसके ऊपर काफ़ी उसके कब्र के अंदर जो रखा गया था वो जो ट्रेज़र था उसके ऊपर स्टडी करने के बाद कार्टर ने क्या किया, इन्वेस्टिगेट शुरू कर, करना शुरू किया। उसका जो तीन, उसका जो कॉफिन था वो तीन लेयर के अंदर ढका हुआ था, ठीक है। उसने उसके बाद कॉफिन को ऊपर से स्टडी करना शुरू किया जो कॉफिन तीन लेयर के अंदर बना हुआ था। ओपनिंग द फर्स्ट, जब उसने सबसे पहला खोला, he found the shroud adorned with the garland of the willow and olive leaves. अब यहाँ पे जब उसने पहला ढक्कन खोला तो उसने देखा कि वहाँ पे एक तो श्राउड, श्राउड का मतलब क्या होता है, कफन, जो मरने के बाद लोगों को उड़ाया जाता है, that is called shroud. तो उसने ऊपर देखा कि उसके अलावा उसके ऊपर एक माला भी थी।
जो ओलिवर लीव से बनी हुई थी, विलो से बनी हुई थी, वाइल्ड, वाइल्ड सेले, सेलेरी जो एक पत्ता है बराबर उससे बनी हुई है, लोटस कमल के पेटल से ढका हुआ है। ये सारी चीज़ें जो थी वो मटेरियल उस कॉफिन के अंदर था और उसके अलावा कॉर्नफ्लावर भी वहाँ पे थे। तो the faded evident of the faded evident of the burial in March और अप्रैल। तो ऐसी मान्यता है कि ये सब देखने के बाद हो सकता है एक ऐसा सबूत मिला कि भाई इसकी डेथ जो थी वो मार्च या तो अप्रैल में हुई होगी। When he finally reach the mummy, जब वो मम्मी तक पहुंचा, ये सारा पहला लेयर खोला, ये दूसरा लेयर खोला, जब वो मम्मी तक पहुंचा, though he ran into a trouble, तब उसको उसके सामने मुसीबत आ गई। क्या मुसीबत आ गई? The ritual resins had hardened, cementing Tut to the bottom of his solid gold coffin. अब क्या मुसीबत आ गई? रेजिन। रेजिन का मतलब क्या होता है? एक तरीके का लिक्विड होता है बराबर, जिस जिसके साथ जो जिसको उस लिक्विड को उसकी बॉडी के साथ रखा गया था, जिसकी वजह से उसकी जो बॉडी है वो गोल्ड के कॉफिन के साथ एकदम से जकड़ गई थी, वो वहाँ से निकल नहीं रही थी, एकदम हार्ड बन चुकी थी। सीमेंटिंग मतलब सीमेंट के जैसे इतनी हार्डली चिपक गई थी कि उसको उसको बाहर निकालना लगभग इम्पॉसिबल जैसा लग रहा था। तो रेजिन से एक तरीके का लिक्विड आता है जो चिपकाने में हेल्प करता है, तो जिसकी वजह से इसकी बॉडी जो थी वो गोल्ड का जो कॉफिन था उसके साथ पूरी तरीके पूरी तरीके से चिपक गई थी। No amount of legitimate force could move them. कितनी भी कोशिश कर लो, कितना भी जोर लगा लो, लेकिन वो उसको आप हिला नहीं सकते थे। कार्टर रोट लेटर, कार्टर ने बाद में लिखा था what was to be done. तो फिर बाद में किया भी क्या जा सकता था उसको, तो उसको निकालने के लिए वो क्या कर सकते थे। The sun can be beat down like a hammer this far south south in Egypt. यहाँ पे साउथ इजिप्ट की बात कर रहे हैं तो बता रहे हैं कि सन जो है, सनलाइट जो होती है, सूरज की जो गर्मी होती है, वो एक हथौड़े का काम करते हैं इजिप्ट के अंदर, क्योंकि इजिप्ट के अंदर ऐसा माना जाता है कि सन जो होता है वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है। And the Carter tried to use the loosen the resin. अब टार्टर ने सन को यूज़ किया क्या करने के लिए, उस रेजिन को, उस लिक्विड को पिघलाने के लिए। उसने सोचा कि अगर मैं उसको बहुत ज़्यादा गर्मी में रखूँगा तो ये पिघल जाएगा रेजिन और मैं उसकी बॉडी को निकाल पाऊँगा। फॉर the several hours, कई घंटों तक उसको इस तरीके से रखा गया था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। क्या हुआ उसके अलावा, he set the mummy outside, उसने मम्मी को बाहर रख दिया in blazing sunshine. Blazing sunshine का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत ज़्यादा जहाँ पे गर्मी वाला माहौल होता है उसको ब्लेजिंग सनशाइन कहा जाता है। तो ब्लेजिंग सनशाइन के अंदर उसको रख दिया गया। That heated into the one hundred 149 degrees Fahrenheit, जो कितना गर्म था, 149 डिग्री फ़ारेनहाइट में जो गर्म था। Nothing budged. He reported with the scientific detachment that the consolidated material had to be uh, chiseled away from the beneath the limbs and the trunk before it was possible to raise the king's remains. यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ, कितनी भी कोशिश कर ली तो उसने बाद में रिपोर्ट किया साइंटिफिक डिटैचमेंट के साथ कि जो भी मटेरियल इसके अंदर यूज़ किया गया है उसको चेजल, चेजल का मतलब होता है छीनी से, बराबर छीनी से तोड़कर, नीचे से छीनी से तोड़कर उसके जो लिम्स थे, बराबर लिम्स मतलब उसके शरीर के जो ऑर्गन थे उसको तोड़कर बाहर निकाला जा सकता है। एक ही पॉसिबिलिटी है, क्योंकि ये जो राजा है वो बहुत ही ज, मतलब सख्त तरीके से कॉफिन के अंदर जकड़ चुका है और ये बाहर नहीं निकल सकता है, तो छीनी से उसको, चेजल से उसको तोड़कर हम लोग निकाल सकते हैं। आ, ऐसा टट का सॉरी ऐसा कार्टर का मानना था। अब आगे क्या होता है, तो इन हिज डिफेंस, अपने बचाव के अंदर Carter really had a little choice. Carter के पास अपने बचाव के अंदर कार्टर ने कहा कि भाई उसके पास एक छोटी सी चॉइस है। If he hadn't cut the mummies free, अगर वो ममी को कट करके नहीं निकालता है तो most thieves most certainly would have circumambulated the guards and ripped it apart to remove all the gold. तो हो सकता है कि चोर लोग जो है वो गार्ड लोगों का ध्यान यहाँ वहाँ भटका कर उसका जो गोल्ड है वो चोरी करके ले जाएंगे, इसीलिए वहाँ पे उसको रखना भी सेफ नहीं होगा। इन टट्स टाइम, टट्स के टाइम के अंदर रॉयल वाज, रॉयल मतलब जो राज दरबार के जो लोग होते थे, वाज फैब्यूलसली वेल्दी, वो बहुत ज़्यादा अमीर लोग हुआ करते थे। एंड they thought, और उनका ऐसा मानना था और होप या उनको ऐसी उम्मीद थी, they could take their riches with them, वो अपनी जो रिचेस थी, अपनी जो अमीरी थी, अपने जो पैसे थे वो मरने के बाद भी अपने साथ ले जाएंगे। For for his journey to be the great beyond, अपनी जो मरने के बाद की जो जर्नी है वो अच्छी बनाने के लिए। King Tut was lavished with the glittering goods, और किंग टट को भी बहुत ज़्यादा सोने से लान दिया गया था। प्रीशियस कॉलर, क्या क्या चीज़ें उसके साथ रखी गई थी, प्रीशियस कॉलर, इनलिड नेकलेस, उसके अलावा bracelet, ring, amulets, ceremonial apron, sandal, उसके अलावा stitches for the for his finger and toes, and now the iconic inner coffin and mask. ये सारा जो मटेरियल था वो मरने के बाद टट की डेथ बॉडी के साथ रखा गया था। ऑल ऑफ प्योर गोल्ड, और ये सारी चीज़ें पूरी गोल्ड की बनी हुई थी। तो separate Tut from the To separate Tut from the adornments, और इस एडोरमेंट से उसकी बॉडी को अलग करने के लिए, कॉफिन से अलग करने के लिए कार्टर्स मैन, कार्टर के जो लोग थे, रिमूव द ममीज हेड। सबसे पहले क्या किया, उसके हेड को अलग कर दिया, उसकी बॉडी में से उसका जो हेड था उसको अलग कर दिया गया। And several nearly every major joint, और धीरे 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 जितने भी बड़े बड़े जॉइंट्स थे उसको अलग अलग करके उसको वहाँ से निकाला। वंस they had finish, जब उन्होंने ये ख़त्म कर दिया, they reassemble the remain the remains on the layer of the sand. फिर उन्होंने क्या किया कि ये जो टूटे हुए जो बॉडी के पार्ट थे उसको वापस से सैंड के ऊपर बराबर वापस से लिटा दिया गया इन वुडन बॉक्स, और वुडन बॉक्स के अंदर लिटा दिया गया with the padding that the with the padding that the concealed the damage the bed where Tut now in rest. अब उसको वुडन बॉक्स के ऊपर तो लिटा दिया गया, लेकिन दिख रहा था, क्लियरली दिख रहा था कि वो काफ़ी हद तक डैमेज हो चुका था, लेकिन जो डस्ट थी बराबर, जो धूल मिट्टी थी जिसकी वजह से वो थोड़ा बहुत ढक रहा था। और टट के वापस से एक बेड के ऊपर लिटा दिया गया था, वुडन के बेड के ऊपर लिटा दिया गया था वापस से रेस्ट करने के लिए, बराबर, क्योंकि उसको वहाँ से काट पीट कर वहाँ से निकाला गया था। आ, अब आगे क्या होता है, Archaeology has changed substantially into the investigating decades. काफ़ी सालों के बाद, बराबर इतने सालों के बाद आर्कोलॉजी का आर्कोलॉजी जो है वो काफ़ी हद तक अब बदल चुकी है। मतलब कि उसका जो खोज करने का तरीका जो है वो भी अब काफ़ी हद तक बदल चुका है। मतलब कि ये जो आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसके अंदर काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट आए हुए हैं। फोकसिंग लेस ऑन ट्रेजर, वो लोग जो है वो खजाने के ऊपर बहुत कम फोकस करते हैं and more on more on focusing detail of the life and integrating the mysteries of the death. अब वो लोग जो है वो वो लोग जो है वो खजाने से ज़्यादा किसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि भाई उसकी लाइफ क्या रही होगी, वो किस तरह की, की ज़िंदगी जिया होगा और उसके मरने के पीछे उसके क्या रीज़न रहे होंगे, उसके पीछे जो है वो लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। It also uses more sophisticated tools, और अब आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उनके पास ज़्यादा अच्छे टूल्स आ गए हैं जिसकी हेल्प से वो ज़्यादा एक्यूरेसली उसके ऊपर स्टडी कर सकते हैं, जैसे कि इंक्लूडिंग अ मेडिकल टेक्नोलॉजी। उनके पास मेडिकल टेक्नोलॉजी भी अच्छी अवेलेबल है पहले की कंपैरिजन की बात कर रहे हैं। जब 1920 के अंदर कार्टर ने जब ये आ, आ, खोज की थी, ये डिस्कवरी की थी, उस टाइम पे उसके पास इतने अद्यतन टेक्नोलॉजी के वेपन्स नहीं थे, ना तो मेडिकल टेक्नोलॉजी थी, ना कुछ ऐसी फैसिलिटी थी, लेकिन उसकी कंपेयर में आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट अभी बहुत बदल चुका है और काफ़ी हद तक उनके चेंजेस आए हैं। इन 1968, अब दूसरा एक इंसिडेंट हुआ था 1968 के अंदर, मोर देन 40 इयर्स आफ्टर, 40 साल के बाद जब कार्टर ने डिस्कवरी की थी। कार्टर ने डिस्कवरी कब की थी? 1920 के अंदर, और उसके बाद 68 के बाद दूसरे बार ये, ये इंसिडेंट हुआ था। कार्टर ने तो अपनी तरीके से कोई कसर नहीं छोड़ी थी उसको तोड़ फोड़ करने में, क्योंकि उस टाइम पे उसको जो सही लगा वो उसने उस टट की बॉडी के साथ किया था। लेकिन 1960 अंदर 8 के अंदर जब 40 साल के बाद अगेन कार्टर की कार्टर की डिस्कवरी के बाद अगेन उसके ऊपर जब स्टडी की गई, then एंटोनॉमी प्रोफेसर, जब एक एंटोनॉमी प्रोफेसर ने x-ray the mummy, x-ray the mummy, उस मम्मी के एक्सरे किए and revealed a startling fact, और बहुत सारी ऐसी हकीकत जो थी वो अब बाहर आ सकती थी। Beneath the resin, beneath the resin the cakes his chest, और उसके जो रेजिन थी उसके बिल्कुल नीचे और उसकी जो छाती थी, his his breast bone and and iron ribs are missing. Iron means ribs are missing. उसकी छाती क्या जो हड्डी थी और उसका जो रिब था वो दोनों क्या था, मिसिंग था, बराबर है उस टाइम पे। Today diagnostic imaging can be done with the complete computer technology. आज जो है आज जो है डायग्नोलॉजिस्ट इमेज, डायग्नोलॉजिस्ट इमेज मतलब थ्री डी इमेज बनाई जाती है। कंप्यूटर टोमोग्राफी, कंप्यूटर टोमोग्राफी का हम क्या कहते हैं, सीटी स्कैन कहते हैं, बराबर। सीटी स्कैन हमको पता होता है कि सीटी स्कैन के अंदर एक थ्री डी इमेज बनती है और थ्री डी इमेज के थ्रू हमको सब कुछ पता चल जाता है। तो सीटी स्कैन के through by which the hundred of the x-ray, बराबर, उसके अंदर सौ से भी ज़्यादा एक्सरे निकाले जाते हैं इन क्रॉस सेक्शन, और उसको क्रॉस सेक्शन में रखा जाता है, पुट टुगेदर एक दूसरे के साथ, like a slice of a bread, जैसे ब्रेड के टुकड़े रखे जाते हैं ऐसे उसको रखा जाता है। फिर उसके ऊपर थ्री डी जूमिंग किया जाता है और एग्जैक्टली वो जो एक्सरे होता है वो रिवाइव करता है कि किस तरीके का ये पर्सन दिखता होगा उसके टाइम पीरियड के अंदर। तो ये थ्री डी की बात की जा रही है, सीटी स्कैन की बात की जा रही है। तो उसको स्लाइस ऑफ ब्रेड की तरह रखा जाता है and create a three dimensional virtual body, और डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी के अंदर थ्री डी के अंदर उसको ऊपर फोकस किया जाता है। What more would be a CT scan reveal the Tut than the x-ray. X-ray से भी ज़्यादा जो चीज़ें होगी वो सिटी स्कैन के थ्रू बाहर आने वाली है। And could it answer and could it answer two of the biggest question still lingering about him. लेकिन उसके अलावा दूसरे जो दो आंसर है वो अभी तक नहीं मिले हैं, अभी तक उसके बारे में गुत्थी जो है वो सुलझी सुलझी नहीं है। एक है how did he died, वो कैसे मरा, and how old he was at the time of his death, और जब वो मरा था तो उस टाइम पे उसकी एज कितनी रही होंगी उसके बारे में जो थी इंफॉर्मेशन वो अभी तक नहीं मिली है। तो फ्रेंड्स यहाँ तक इस वीडियो के अंदर हम इस लेसन को रखते हैं। यहाँ तक का एक्सप्लेनेशन आपको I hope समझ में आया होगा टट के बारे में। In our next video we are we will going to discuss about the Remaining part of this lesson. इसका जो बाकी का हिस्सा है वो हम अगले वीडियो के अंदर उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ तक का जो एक्सप्लेनेशन है उसके related whatever the question answers are there I will send you through the PDF. आप लोगों को उसको अपनी नोटबुक में लिखने हैं और समझना है, बराबर है। हमारे नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के लेसन के बारे में डिस्कस करेंगे। Okay, bye.